रोड नक्शा प्रस्तावित एवं अनुमोदन किए बिना बनाए गए सड़क एवं सड़क चौड़ीकरण में आठ परिवारों को मुआवजा राशि प्रदान करने तथा बाकी बचे 19 परिवारों को मुआवजा राशि प्रदान नहीं किए जाने की फरियाद लेकर पहुँचे बोरसी भाटा के रहवासियों ने कलेक्टर के नाम ज्ञापन सौंपा है।
दुर्ग के वार्ड 50 बोरसी भाटा के रहवासी ने शासन प्रशासन द्वारा किए जा रहे भेदभाव को लेकर अपना रोष जताया है। सोमवार को दुर्ग कलेक्ट्रेट पहुंचकर लोगों ने बताया कि रोड नक्शा प्रस्तावित एवं अनुमोदित किए बिना बनाए गए सड़क एवं सड़क चौड़ीकरण में आठ परिवारों को मुआवजा राशि प्रदान किया गया, मगर बचे 19 परिवारों को अब तक मुआवजे की राशि प्रदान नहीं की गई है, जिसके चलते समस्त पीड़ित परिवारों ने अनेकों बार आवेदन कर समस्या का समाधान करने का निवेदन किया है, परंतु आज तक समस्या का समाधान नहीं किया गया। साथ ही बताया कि किसी भी जमीन पर पट्टा वितरण शासकीय भूमि पर किया जाता है, न कि निजी भूमि पर। यह जमीन निजी दर्शाया गया है और इसका निरीक्षण तहसीलदार द्वारा किए जाने का आश्वासन देकर तत्काल मुआवजा राशि प्रदान करने की बात कही गई थी, लेकिन त्रुटि सुधार हेतु हम सभी से आवेदन मांगा गया, लेकिन आज तक तहसीलदार द्वारा भी त्रुटि सुधार नहीं किया गया और न ही मुआवजा राशि प्रदान किया जा रहा है। इस संबंध में मीडिया के समक्ष अपनी जानकारी पीड़ितों ने दी है।
दुर्ग छत्तीसगढ़ से आए हैं और ये हम लोग का मुआवजा का प्रकरण है। सड़क चौड़ीकरण में लोगों के दुकान मकान सब टूटे हुए हैं। हम लोग करीब पंद्रह सत्रह महीने से भटक रहे हैं सर। किसी ने प्रदीप कुमार जी के नाम से ज़मीन दिखा रहा है, जिसमें हम लोग को सन चौरासी में, पचासी में और अंठानवे में पट्टा मिला हुआ है। उनका नाम रिकॉर्ड में दिखा रहा है सत्यासी अट्ठासी में, तो हम लोग को बीच में उनका नाम कैसे आ गया हमको समझ नहीं आ रहा है। और आधे लोगों को पैसा, लगभग आठ लोगों को पैसा मिल गया है और हम लोग अभी तक के भटक रहे हैं।
बचे हुए 19 परिवार मुआवजे राशि के लिए लगातार प्रयासरत हैं, परंतु शासन प्रशासन की गहरी नींद की वजह से ये आज तक मुआवजा राशि से वंचित हैं। ग्रैंड ACN न्यूज के लिए दुर्ग से नसीम फारूकी की रिपोर्ट।